तो हेलो एंड welcome guys, तो स्वागत है एक और सुपरमार्केट की नई वीडियो में। एंड गाइस यार पिछली वाली वीडियो में ना मैंने रिस्टॉक किया था एंड भाई ये देखो भाई अपने दुकान के सामने कितना ज़्यादा सामान एकदम बिखरा हुआ पड़ा है। तो let's go, अभी इसको थोड़ा सा साइड करते हैं, अंदर चलते हैं। एंड सबसे पहले तो अपना शॉप है वो क्लीन कर देते हैं। एंड शॉप अभी फ़िलहाल ओपन है, इसको क्लोज रखते हैं। एंड ओके कस्टमर यहाँ पे पड़ा हुआ, पड़ा नहीं था, मतलब यहाँ पे रुक, अरे भाई साहब एक मिनट, मैंने क्लोज किया शॉप उसके बाद ये अंदर आई, ये कैसा ग्लिच है भाई। तो एक काम करते हैं ना फटाफट से ये जो अपने कस्टमर है इनको निपटा लेते हैं एंड निपटा लेते हैं मतलब इनका सामान जो है इनको दे देते हैं, पैसा ले लेते हैं एंड उसके बाद अपन लगते हैं अपने काम के ऊपर, क्योंकि आप देख रहे हो बाहर कितना ज़्यादा सामान जो है वो आ चुका है और यहाँ पे पहले से ही अपने पास बहुत सा सामान जो है वो पड़ा है। तो मैं एक काम करता हूँ, सबसे पहले ना यहाँ पे स्टोरेज में सारा जो सामान है वो रख देता हूँ। इसे थ्रो करना पड़ेगा, ठीक है let's go. ये जो अपना स्टोर, ये एक अच्छी बात हो गई कि भाई इन्होंने स्टोरेज दिया है। एंड मेरे भाई ये क्या हो रहा है, मेरे को ना पिछली वाली वीडियो में पता नहीं था कि स्टोरेज में हम किस तरह से सामान एक साथ निकाल सकते हैं, तो इसलिए मेरे साथ ना भाई मैंने एक एक करके सामान उतारा बाहर, निकाला बाहर एंड फिर वो गलत सीन हो गया था भाई, बहुत ज़्यादा कष्ट हमें लेने पड़े थे सामान रखने के लिए। एंड ये बाहर बाहर ना क्लिक हो रहा है मुझसे, तो इसको थ्रो कर देते हैं। एंड अरे भाई बाजू से जाओ ना यार। तो यहाँ पे सारा कुछ सामान एकदम बढ़िया तरीके से रख देता हूँ मैं। तो ओके गाइस यार ये एक बक्सा हो गया एंड बस। तो अभी अपना सारा सामान जो है वो स्टोरेज में चला गया है, लेकिन एक मिनट भाई अंदर भी यहाँ पे बहुत सा सामान अपने पास पड़ा है। तो गाइस यार पिछले वाले वीडियो में ना हम लोग ने ये फ्रिज खरीदा था एंड ये डेयरी लाइसेंस भी हमने खरीदा था। उस लाइसेंस को क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं, पर शायद से डेली डेयरी लाइसेंस ही बोलते होंगे। तो ओके, तो अभी आज की वीडियो में अपने को क्या करना पड़ेगा ना, अपने को सबसे पहले तो ये देख रहे हो सामान रखने के लिए अपने पास जगह नहीं है, तो सबसे पहले अपने को वो सारी चीज़ें वो खरीदनी पड़ेगी। मतलब जैसे कि शेल्फ अपने को एक अच्छा सा खरीदना पड़ेगा, उसके बाद ये इसको क्या बोलते हैं ये भी अपने को खरीदना पड़ेगा एंड बहुत सी चीज़ें देखते हैं। अभी फ्रिज, फ्रिज तो नहीं खरीद सक-, फ्रिज तो एक ही बस हो गया शायद से, मुझे ऐसा लग रहा है, लेकिन शेल्फ डेफिनेटली अपने को खरीदना पड़ेगा। एंड यहाँ पे डे भी एंड हो चुका है। फटाफट से मैं काम करता हूँ, ये सारी चीज़ें ना यहाँ पे रख देता हूँ। तो ये पहले से ही रखा हुआ है तो इसको नहीं रखते हैं। एंड ये क्या है एक बार देख लेता हूँ मैं, ये भी शायद से पहले से ही रखा होगा, हाँ ठीक है ये भी रखा हुआ है और ठीक है अभी रख देते हैं, एक और जगह है ही तो। एंड इसको थ्रो, एंड शायद से और एक जगह है, एक मिनट ये ले लिया और ये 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 नीचे क्या आ रहा है? नहीं नहीं नहीं, ठीक है, चार चार ही जगह है। तो इसको अभी यहाँ पे थ्रो कर देते। सबसे पहले डे को एंड करते, अपनी अर्निंग जो है वो स्टार्ट कर देते, क्योंकि जब अर्निंग स्टार्ट होगी ना उसके बाद ही हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ से ये फर्नीचर खरीद सकते हैं। तो फर्नीचर में अभी अपने को आज क्या चाहिए, एक वेजिटेबल रैक चाहिए, नहीं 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 नहीं, एक वेजिटेबल रैक चाहिए एंड उसके बाद एक बड़ा शेल्फ खरीद लेता हूँ, मतलब अपने को तीन सौ डॉलर चाहिए आज, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं, एक प्रोडक्ट लाइसेंस खरीदने का ट्राई करते हैं। तो प्रोडक्ट लाइसेंस आता है चार सौ डॉलर का, जिसमें कि हमें मिल सकता है चिकन मीट। मतलब ये क्या है ये भाई साहब, देखते हैं इस लाइसेंस की अभी फ़िलहाल अपने को ज़रूरत है या नहीं, नहीं तो मैं एक वर्कर अपने हाथ के नीचे रखने वाला हूँ। तो रिक्वायर्ड स्टोर लेवल टेन, तो अपना लेवल टेन भी है एंड अपने पास ये फिफ्टी इलेक्ट्रिसिटी भी है। मतलब मैं अभी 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 भी रख सकता हूँ क्या वर्कर? एक मिनट यार, मुझे देखना पड़ेगा, ठीक है रुको। ये तो ग्रोथ है, ये लाइसेंस है, आ, हाँ यहाँ पर, यहाँ ये यही है वर्कर का। तो वर्कर हायर, तो फिफ्टी इसमें हम वर्कर हायर कर सकते हैं। रिक्वायर्ड स्टोर लेवल टेन, अपना स्टोर भी लेवल टेन का है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको वर्कर को हायर कर देता हूँ। मतलब कि क्या है ना, अपना potential workers will arrive every morning. Okay let's go. तो गाइस अभी अपना वर्कर आ जाएगा, लेकिन वर्कर कहाँ पे? एक मिनट, ये कौन है, ये कौन है? Hire hire hire, okay. Worker time fourteen, daily salary dollar forty two, dollar fifty six. तो कि सैलरी के ऊपर इसका ये डिसाइड होगा। तो मैं इसको हंड्रेड डॉलर बहुत हो रहा है भाई, फिफ्टी डॉलर में निपटा लेते हैं इसको। वैसे फिफ्टी डॉलर ठीक है, हंड्रेड डॉलर एक बार ही रख के, नहीं यार मुझे समझ में नहीं आ रहा है कितना रखूँ। हंड्रेड डॉलर ही ट्राई करते एक बारी, अगर नहीं अच्छा लगा तो फिर उसके पे एंड हायर भाई। ओके हंड्रेड डॉलर अपने पास नहीं है, नाइन्टी डॉलर में हायर कर लेते हैं इसको। तो इसको हमने हायर कर लिया है, फ्री बूस्ट अपने को मिल रहा है, ये फ्री बूस्ट भी ले लेते हैं। एंड अभी हम लोग क्या करते हैं, रीस्टॉकिंग का काम करते हैं। तो अपना वर्कर यहाँ पे एकदम बढ़िया तरीके से इनका पेमेंट वेमेंट एकदम बढ़िया तरीके से, बहुत फास्ट यार अपना वर्कर। नहीं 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 नहीं, बहुत स्लो है, बहुत स्लो है। अरे भाई इतना टाइम तो लगाएगा तो कैसे चलेगा यार, तेरे से अच्छा तो मैं काम कर लेता हूँ भाई, क्या ही बोले। तो ठीक है मैं काम करता हूँ, मैं रीस्टॉक कर देता हूँ जितना भी अपने पास सामान है जल्दी से, क्योंकि जितना ज़्यादा सामान है ना उतना ज़्यादा कस्टमर खरीद लेंगे, ऐसा मुझे लग रहा है। तो फिर क्या करते हैं, फटाफट से रख देते ये बिस्लरी है, बिस्लरी को यहाँ पे रख देते हैं, और कहाँ पे बिस्लरी स्टॉक नहीं किए हुए तो इसको साइड को रखते हैं। एंड अभी ये क्या है, ये डेयरी प्रोडक्ट सारा वहाँ पे रखा है मैंने। ओके लेट्स गो. तो डेयरी प्रोडक्ट यहाँ पे मिल्क मैंने रखा हुआ है। अरे एक मिल्क ही बचा है ना जगह भाई साहब।
तो इसको थ्रो कर देते हैं फटाक से। एंड उसके बाद ये क्या है, ओके ये, ये यहाँ पे रख देते हैं। और, और है क्या? नहीं है, और नहीं है, ठीक है, इसको भी थ्रो कर देते हैं। भाई बाजू कटो यार, बीच में मत आओ, ठीक है। Let's go. ये क्या है? ये बिसलेरी की, ठीक है, इसको यहाँ पे साइड पे रख देते हैं। एंड ये क्या है? ये भी यही है, सेम है, ठीक है, इसको भी यहाँ पे रिस्टॉक कर देते हैं। अब इसके बाद अपने पास यहाँ पे कोई भी जगह नहीं बची हुई है। ये, ये फ्रीज आइटम में जगह है, तो फ्रीज भाई कूड़ा, कूड़ा भी साफ करते जा यार तू। तो अभी फ्रीज आइटम में अपने पास क्या क्या है वो एक बारी देख लेते हैं। कॉफ़ी ब्लैक नहीं, ये तो फ्रीज आइटम नहीं है। फ्रीज आइटम में चीज़, ओके चीज़, तो पूरे के पूरे चीज़ यहाँ से निकाल लेता हूँ। टेक आउट एंड ओके दो बक्सों में, ओके ठीक है, कोई बात भाई यार बहुत गड़बड़ी हो चुकी है भाई। अपने दुकान को ना मैनेज करने के लिए और एक वर्कर रखना पड़ेगा मुझे, शायद से ऐसा लग रहा है। तो यहाँ पे और एक जगह है, वहाँ पे भी चीज़ रख लेते हैं, क्योंकि और एक बक्सा है अपने पास, टोटल एटीन चीज़ है, तो जगह तो लगने वाली है भाई चीज़ रखने के लिए। भाई एक, एक लाइन में कितने छः ही चीज़ बैठ रहा है भाई, ये गलत सीन है। ये देखो इसमें तो जा एक जगह है तो भी जा नहीं रहा है, क्या ही बोले। तो अभी अपने पास थोड़ा बहुत चीज़ और बचा है तो इसको यहाँ पे रख देते। आ, इसको रिप्लेस करने के लिए जगह नहीं है, ठीक है, फ़िलहाल इसको रहने देते हैं। ये क्या है, इसको भी रिप्लेस रीस्टॉक कर देते हैं। एंड अभी बहुत स्लो वर्कर भाई हमने हायर कर दिया है, बहुत बड़ी गलती जो है मेरे से हो चुकी है। शायद से मैं इस वर्कर को हटा कर ना खुद काम करने वाला हूँ, क्योंकि भाई ये इतना स्लो अगर काम करेगा ना तो भाई बहुत मतलब कस्टमर की कुछ तो रेंज है। अभी देखो चार कस्टमर यहाँ पे हो चुके हैं, तो अभी नया कस्टमर नहीं आ रहा है, तो ये गलत सीन है यार। इसको, इसको डिसमिस कर देता हूँ। Do you want to lay off an employee? Yes, मुझे नहीं चाहिए ये एम्प्लॉय, मैं इससे फास्ट काम करता हूँ भाई, चल निकल भाई, ये लास्ट कस्टमर कर और यहाँ से जल्दी से जल्दी तो निकल जा। और भाई यार वर्कर के ऊपर अपना ये पचास ना वेस्ट हो चुका है शायद से, तो सर्विसेज ओके नहीं। तो अभी ये लाइसेंस हमने खरीद लिया है, मतलब यहाँ से अगर लोग आते जाएंगे ना तो हम उसको हायर कर सकते हैं एज अ वर्कर। तो फिर देखेंगे बाद में जब कुछ, कुछ ज़्यादा ही लोड अपने ऊपर आ जाएगा ना तब हायर कर लेंगे। अभी फ़िलहाल मैं खुद ही मैनेज करूँगा क्योंकि बहुत स्लो काम कर रहा है भाई वो। तो अभी गाइस एक काम करते हैं, अपने पास टू हंड्रेड डॉलर्स जो है वो आ चुके हैं, तो सर जल्दी से जल्दी ना मैं एक शेल्फ खरीद लेता हूँ। तो मुझे चाहिए थी बड़ी शेल्फ एंड इसको कर देते हैं add to cart and buy. अभी ये आने के लिए तीन मिनट जाने वाले, तो तब तक मैं काम करता हूँ, बाकी का सामान बेचता हूँ। एंड अभी अपने को क्या करना है ना, अभी अपने को वापस से रिस्टॉक करना है, तो यहाँ से जल्दी से मैं सामान निकाल लेता हूँ। तो चलो अभी इनकी भीड़ लगने दो एक बारी, तब तक मैं काम करता हूँ, यहाँ पे फटाफट से रिस्टॉक कर देता हूँ।
भाई वर्कर्स देखो भाई क्या बाहर आकर रुके भाई। अभी फ़िलहाल ना भाई मेरा बजट इतना नहीं है क्योंकि तुम बहुत स्लो काम करते हो, तो इतने स्लो काम के लिए मैं इतना पैसा नहीं दे सकता हूँ। ये, ये गलत, गलत हो जाएगा फिर मेरे पास ना, मेरे साथ, फिर मैं लॉस में चला जाऊँगा। मुझे करना है प्रॉफिट, क्योंकि अपनी जो शॉप है ना इसको बढ़ाना है बहुत ही जल्दी मुझे, तो इसलिए मैं तुम्हें नहीं हायर कर सकता। I am so sorry. तो अभी एक्स को निकाल देते, एट एक्स को निकाल देते एंड अभी इस एक्स को कहाँ पर रखना होता है मुझे नहीं याद। वेट, यहाँ पे रख सकते हैं क्या एक को? नहीं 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 नहीं, इसको फ्रिज लगेगा। अरे भाई साहब फ्रिज लगता है इसको। एक मिनट, फ्रिज में कोई जगह ही नहीं है अपने पास। हाँ इसको निकाल देते, तो इसके ट्वेल्व पीस निकाल देते, मतलब एक बक्सा। एंड इसको अभी यहाँ पे रख देते। भाई ये शेल्फ पूरा खाली हो चुका है भाई साहब। ठीक है ये हो गया। अभी और क्या है अपने पास शेल्फ का आइटम? पास्ता भी ट्वेल्व निकाल देते हैं एंड फटाक से इसको भी रख देते वहाँ। एक मिनट, ये क्या सीन हो गया? ये दो दो सामान कौन से है भाई? ओके ओके ऐसा सीन है क्या? तो ठीक है, ये दो बॉक्सेस में पास्ता निकल चुका है, तो ये एक पास्ता का बॉक्स इधर रख देते हैं। एंड अभी फ़िलहाल अपने कस्टमर को अटेंड करते हैं जल्दी से जल्दी। वैसे वर्कर हो तो भाई आ, मुझे रीस्टॉकिंग करना इजी जा रहा था, अभी मुझे रुकना पड़ रहा है, तो कैसे ना तो कैसे ना कैसे टाइम हमारा जो है ना वो वेस्ट ही जा रहा है। तो मुझे लग रहा है अभी वर्कर रखना चाहिए, लेकिन ठीक है देखते हैं अभी बाद में देखते हैं। अभी बहुत अभी बहुत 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 सोचने के बाद मैं देखता हूँ अगली वाली वीडियो में कि अपने को वर्कर रखना चाहिए या फिर नहीं। अभी फ़िलहाल तो अपन खुद ही मैनेज करने वाले। एंड there is 18 seconds बचे, सिर्फ अपना नया शेल्फ आने वाला है। एंड उसके बाद ना भाई साहब तगड़े मजे ही मजे होने वाले हैं। तो मैं एक काम करता हूँ गाइस, वर्कर रख ही देता हूँ। तो वर्क टाइम थ्री, ये मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है वर्क टाइम थ्री का क्या मतलब है। ये वर्क टाइम थ्री क्या है? Work time three, work time three, इसका भी थ्री है वर्क टाइम, इसका क्या है वर्क टाइम, इसका भी वर्क टाइम थ्री है। भाई ये कुछ समझ में नहीं आ रहा है भाई साहब। तो एक काम करते, ये ना मुझे पूरा जीरो करना है, ठीक है, ये जीरो करना है, तो मुझे इसको एटी नाइन डॉलर में हायर कर सकता हूँ मैं। तो करूँ क्या, इसको हायर कर दूँ क्या, इसको गाइस हायर कर दूँ क्या, इसको हायर कर देते। चलो डॉलर एटी नाइन अपने पास फिलहाल नहीं है, reject, sorry bro. Okay guys अपना नया शेल्फ आ चुका है, तो इसको फटाक से यहाँ पे प्लेस कर देते हैं। अभी वहाँ पे एक बक्सा पड़ा है इसलिए वहाँ पे नहीं प्लेस कर सकते, तो इसको साइड में प्लेस कर देते हैं। ओके प्लेस, तो अपना नया शेल्फ भी आ चुका है एकदम बढ़िया तरीके से। Let's go.
तो अभी क्या करते हैं, फटाक से ये सारे कस्टमर जो है मैं अटेंड कर देता हूँ एंड उसके बाद ना रिस्टॉक कर देता हूँ वहाँ पे सारा सामान, सारा सारा बैठ सकता है शायद से ना, सारा बैठ सकता है, एक बार देख लेते। तो मुझे इनको देना है forty six point fifty nine वापस, तो फोर्टी सिक्स ये हो गए और ये हो गए फिफ्टी नाइन, लेट्स गो. तो ओके गाइस, अपने एक लास्ट कस्टमर के साथ अपना आज का दिन जो है वो ख़त्म हो चुका है, मतलब कि अभी इससे ज़्यादा कस्टमर अभी यहाँ पे नहीं आने वाले। तो एक काम करते गाइस फटाफट से ना, तो ये जो बीच में गैप है ये कम कर देते सबसे पहले तो, क्योंकि भाई मुझे जितनी जगह बच सकती है बचानी पड़ेगी, क्योंकि अपने पास इतना बड़ा शोरूम नहीं है, शोरूम क्या बोल रहा हूँ, शॉप नहीं है कि हम लोग ना एकदम एकदम आराम से सारी चीज़ें रख सके। तो इसको एकदम, अरे भाई क्या सीन है इसका, इतने आगे रखना पड़ेगा, ठीक है इसको यहाँ पे रख देते। तो ठीक है, थोड़ा बहुत गैप जो है मैंने कम कर दिया है। अभी फ़िलहाल एक काम करते हैं, फटाक से जितना भी अपने पास सामान है वो रिस्टॉक कर देते हैं, लेकिन उससे पहले उससे पहले एक काम करता हूँ मैं, अ, सामान मंगा भी लेता हूँ, क्योंकि वो आ भी जाएगा जल्दी जल्दी। तो जितना भी ये सामान है वो मंगा लेते। वैसे कुछ ऐसा देख के मतलब क्या ही होने वाला है कि ये मंगाओ वो मंगाओ, मतलब मुझे क्या बोलना है आप समझ रहे हो क्या? आ, कुछ भी रैंडम सामान मंगा लेता हूँ मैं, क्योंकि प्रॉफिट तो उतना ही अपने को एट the and मिलने वाला है जितना उस प्रोडक्ट से मिलने वाला है, तो वो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हम लोग। एंड अभी फ़िलहाल अभी फ़िलहाल ये अंदर का तो सारा सामान ख़त्म हो चुका है ना, ठीक है, ये एक लास्ट है, इसको भी यहाँ पे रख देता हूँ एंड ये भी ख़त्म, ठीक है। तो ये एप्पल इसको भी यहाँ पे रख देते हैं, तो ये नीचे की लाइन में लग गया, ठीक है कोई बात नहीं, मुझे एक्चुअली ऊपर लगाना था लेकिन ठीक है। तो अभी फटाक से यहाँ पे सारा जो मिल्क, ओए योकी wait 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 wait, ये है डेयरी प्रोडक्ट, मतलब फ्रिज का प्रोडक्ट है। एंड अपने शेल्फ खरीदे हमने, हमने डेयरी प्रोडक्ट नहीं खरीदा है, मतलब फ्रिज नहीं खरीदा है हमने, ये फ्रिज नहीं खरीदा है हम, हमने एक शेल्फ खरीदा है। तो शेल्फ के प्रोडक्ट हम रख सकते हैं अभी फ़िलहाल ज़्यादा क्वांटिटी में, तो शेल्फ के प्रोडक्ट ही निकाल देते हैं। ओ भाई साहब, शायद से ना छोटे वाले शेल्फ में इतने ब्रेड नहीं लगते, शायद से ही, मतलब थोड़े कम ही ब्रेड लगते। तो बड़े वाले शेल्फ में बहुत अच्छी क्वांटिटी में सामान बैठ रहा है, ये बहुत अच्छी चीज़ है यार, बहुत बढ़िया चीज़ हो गई ये तो, बहुत बढ़िया चीज़ हो गई। तो चलो फटाफट से मैं एक सामान रिस्टॉक कर देता हूँ एंड अपने कस्टमर डे एंड करके फिर कस्टमर का इंतज़ार करते वापस आने का। तो ओके गाइस, ये देखो भाई सारा का सारा जो सामान है वो रिस्टॉक हो चुका है भाई। अभी अपना दुकान जो है ना पूरा भरा हुआ लग रहा है एकदम बढ़िया। तो अभी कल भाई शॉप ओपन है, ओके ठीक है। तो अभी डे एंड करने के बाद कल जो कस्टमर भाई खरीदी होने वाली है ना भाई, कल बहुत ज़्यादा सामान बेचा जाने वाला है, मतलब आज गेम में आज। तो ठीक है लेट्स गो. अभी शॉप अपना ओपन हो चुका है, कस्टमर आ जाएंगे जल्दी से। तो कस्टमर, कस्टमर नहीं मतलब अपन जब अगर दुकान की ये बढ़ाए, मतलब कि ये एरिया बढ़ाए, तो शायद से मुझे लग रहा है एक टाइम पे ज़्यादा कस्टमर आ जाएंगे शायद से। तो growth one section one dollar seven hundred पर बहुत ज़्यादा पैसा लग रहा है। इससे अच्छा है ना भाई मैं क्या करता हूँ कि एक ये वाला जो है ये, ये खरीद देता हूँ। अभी फ़िलहाल एक कस्टमर को हैंडल कर देते हैं। तो कस्टमर तो बहुत आ रहे हैं एंड भाई सामान भी बेचा जा रहा है बहुत बढ़िया तरीके से। एंड अपने नया सामान भी मंगा रहा है, वो मंगाया वो भी आ ही जा रहा है। तो भी काम करते ये वाला एक ना ये, ये फ्रूट, फ्रूट्स क्या बोलते हैं भाई इसको, फ्रूट का ट्रे भी एक खरीद लेते हैं जिसके लिए अपने को डॉलर हंड्रेड लगने वाला है। एंड भाई वो कुछ ज़्यादा मुश्किल चीज़ नहीं है अभी अपने लिए। तो भाई ये ले लो पॉइंट सिक्स मैंने इनको ज़्यादा दे दे भाई, कोई, कोई पैसों की कमी नहीं है आपको भाई, ये इतना ज़्यादा नहीं दे सकता, I am so sorry. तो भी three point four two one six ये हो गए सिक्स और ये हो गए फिफ्टी नाइन, लेट्स गो। तो जल्द ओके, तो ये लास्ट ऑर्डर के साथ अपने डॉलर हंड्रेड भी कंप्लीट हो जाएंगे। एंड फिर मैं एक काम करता हूँ ना जल्दी से अपना वो ले ओ, लेकिन भाई साहब वो आने के लिए बहुत ही ज़्यादा टाइम जा सकता है। तो इसको ऐड टू कार्ट कर देते हैं एंड वो अभी आ जाएगा एकदम आराम से। तो अभी फ़िलहाल मैं काम करता हूँ फटाफट से इन कस्टमर्स को अटेंड कर देता हूँ। एंड फिर जब अपने को ये ट्रे आ जाए, एक काम करते हैं भाई, पैसा की, पैसों की कोई कमी नहीं है, हम क्यों काम करें, हम लोग रखने वाले अभी इनको काम क्यों। तो लेट्स गो, जीरो, ये जीरो लगना चाहिए, इसको नहीं, इसको नहीं, इसको वर्क टाइम तेरह है, इसका भी तेरह थर्टीन है। ओके तो ऐसा सीन है क्या? ओके लेट्स गो। मतलब ये इसके आगे ना ये, ये काम करेंगे, एक दिन का पैसा ये इनका, मतलब रोज़ मुझे वर्कर हायर करना पड़ेगा। अरे भाई साहब, तो डॉलर वन फोर्टी सिक्स इसको जाएगा। इससे अच्छा मैं ही मेरा दुकान पे काम करूँ, ये ही अच्छा है। तो ठीक है गाइस, मैं ही काम करता हूँ, मैं सारा सामान बेचता हूँ एंड उसके बाद जब ये ट्रे आएगा ना उसके बाद आपको मिलता हूँ। गाय भाई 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 तो ओके गाइस यार बहुत दिल बहुत दा- देर से, मतलब आज ये दूसरा दिन है वैसे देखा जाए तो, लेकिन बहुत देर से इनको ये बेचा बेची करने के बाद फाइनली सारे के सारे प्रोडक्ट्स जो है अपने आ चुके हैं। तो ये सारा तो है सामान, लेकिन ये है इम्पोर्टेंट। तो ये अपना नया, अ, क्या बोलते हैं इसको, ये, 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 ये तो चलो लेट्स गो। इसको क्या बोलते हैं यार, कुछ तो बोलते हैं लेकिन मुझे अभी याद नहीं है। तो ठीक है गाइस, अपना स्टोर जो एकदम बढ़िया सा अपग्रेड हो चुका है। अभी इसमें ना ये भी आ चुका है अपने पास। एंड हमने जो है लार्ज शेफ भी खरीद, शेल्फ भी खरीदा था। तो एक मिनट, सबसे पहले मैं क्या करता हूँ ना, कस्टमर्स को अटेंड करता हूँ। कस्टमर इज़ आवर, अ, भगवान। तो इनको सबसे पहले अटेंड करते हैं एंड उसके बाद ना मुझे एक लाइसेंस खरीदना है। तो मैं देखता हूँ कि उस लाइसेंस की आखिरकार प्राइस क्या है, मैं खरीद सकता हूँ कि नहीं, या फिर औकात के बाहर है, तो वो सबसे पहले देख लेते हैं। लेकिन उससे पहले ले ले भाई एट डॉलर्स, पॉइंट एट डॉलर ज़्यादा लेके जा, कोई दिक्कत की बात नहीं, पैसा बहुत है मेरे पास, है ना। तो ये हो गया तेरे इक्कीस रुपये। तो अभी रुक जाओ, तो अभी मैं सबसे पहले देख सकता हूँ कि मैं आखिरकार देखता हूँ कि मैं आखिरकार क्या खरीद सकता हूँ। तो यहाँ पे ये फ्रिज ग्लास स्टैंड ये तो बाद में लगने वाला है वैसे बाय द वे. तो अभी यहाँ पे ना मुझे ये लाइसेंस खरीदना था, रिक्वायर्ड स्टोर लेवल फाइव, भाई मेरे स्टोर लेवल फाइव है, लेकिन ये चार सौ डॉलर का आता है एंड लेकिन इसको रखने के लिए लगता क्या है ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है। एक मिनट, प्रोडक्ट में जाते हैं एंड फिर इसके बाद यार भाई यहाँ पर भी नहीं लिखा आ रहा है। ठीक है, मुझे सबसे पहले लाइसेंस ही खरीदना पड़ेगा, उसके बाद ही मुझे पता चलेगा कि कहाँ पे रख सकते हैं। तो डॉलर फोर हंड्रेड का है, और कुछ है क्या आप एक ख़रीदने जैसा? तो ये जगह बढ़ा सकते हैं, लेकिन उसकी कोई ज़रूरत नहीं है फ़िलहाल। आइटम्स, अपीयरेंस, ओके, तो अपनी शॉप को जो हम अपग्रेड कर सकते हैं। एक मिनट, डॉलर फाइव हंड्रेड, तो एक काम करते गाइस, डॉलर फाइव हंड्रेड नहीं, उससे अच्छा मैं भाई लाइसेंस खरीद लूँ, मेरे काम आ जाएगा। और शॉप अपीयरेंस बाद में देख लेंगे, वो उसका कुछ इतना झंझट नहीं है। तो ओके गाइस, फाइनली अपने पास फोर हंड्रेड डॉलर आ चुके हैं ना, अपने पास स्टॉक भी पड़ा हुआ है सामान का, तो हम लाइसेंस खरीद सकते हैं। Let's go. तो फोर हंड्रेड डॉलर का लाइसेंस मैंने परचेस कर लिया। अभी देखते कौन से प्रोडक्ट ऐड हुए। तो चिकन मीट ऐड हुआ है, जिसके लिए फ्रीज़र लगने वाला है। ओके, तो अभी मुझे फ्रीज़र खरीदना पड़ेगा, लेकिन ठीक है। शेल्फ का कुछ भी सामान, ओके शेल्फ एंड फ्रिज का सामान है। एप्पल जूस, भाई ये बहुत ज़्यादा तकड़ा बिक सकता है, तो ये भी हम खरीद लेंगे। तो गाइस यार आज हमने बहुत सी चीज़ें की है, मतलब कि एक बार ही ना देख लेते कि आज हमने क्या क्या किया है, एंड उसके बाद उसके बाद देखते हैं क्या करना है। तो let's go. ये लास्ट कस्टमर होगा शायद से आज के दिन का, क्योंकि ऐसे रात होने को आ रही है ऐसा मुझे लग रहा है। तो ठीक है, हो गया। ओके, बहुत बहुत कस्टमर बाकी अभी। तो आज ना भाई हमने ये एक खरीदा है एंड उसके बाद ये एक लास्ट शेफ खरीदा है एंड उसके साथ ही साथ एक नया प्रोडक्ट लाइसेंस खरीदा है मीट का। तो भाई आगे आगे वाली वीडियो में ना अपने तगड़े वाले प्रॉफिट्स होने वाले हैं। तो मैं क्या करूँगा, अभी थोड़े बहुत इनको कस्टमर को अटेंड करता हूँ, जितना भी पैसा मिलता है उससे सारा का सारा सामान जितना भी आ सकता है उतना मंगा लेता हूँ। एंड फिर उसके बाद ना अगली वाली वीडियो में हम एक कुछ तो एकदम तगड़ा वाला टारगेट रखेंगे, शायद से शॉप बढ़ाने का टारगेट मैं रखूँगा या फिर या फिर शॉप को मैं अपग्रेड करने का टारगेट रखूँगा। अपग्रेड मीन्स वॉलपेपर लगाने का टारगेट रखूँगा। देखते हैं अभी आगे का आगे। तो गाइस अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं ऐसे नई नई वीडियो में। Bye bye.